अक्सर हम आप ऐसी जगह तलासते हैं अपने छुटियों को बिताने के लिए जो या तो बहुत मस्फूर होते हैं या वो किसी बिसेश रूप से खास होते हैं पर क्या कभी आपने ऐसी जगह जाने का सोचा है जो हो तो बेहत खुपसूरत लेकिन उनके बारे में साइधी कोई जानता हूँ जी हां दोस्तों जम्मो कास्मीर की बेहत खुपसूरत नया बस्थल जिनके बारे में भले ही बहुत कम लोग जानते हों लेकिन यह अपने आप में बेमिशाल है तो चलिए हम आपको जम्मो कास्मीर की हसेर वाधियों के बारे में बताते हैं हर साल जहां हजार की दादात में परियाटक आते हैं जो जम्मो कास्मीर की मसहूर बादियों में सैर करके चले जाते हैं जम्मो और कास्मीर राज्य के अनंद नाग जीले में इस्थीत पहलगाम एक बहत आद दर्श स्थल है जो प्राचीन मुगलकाल मध्य यूगकाल की और ले जाता है यहां आप अस्थानिय लोगों की संस्कृती, सभ्यता, कपड़े, भोजन, आदि से काफी परवाहित होंगे यहां का कोना कोना प्राकृतिक सुन्दर्ता का जीता जाकता उधारन है डोडा डोडा जम्मो कास्मीर का एक बेहत आकर्शत जीला है जो प्राकृतिक प्रेमियों के ल जाल पादरी आदी जो इसे अपने आप में खास बनाते हैं यह अस्थाल तिर्थ याद्रियों के लिए भी बेहत उंदा है जहांके मंदीर ला जवाब है कठवा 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 जम्मो से तक्रीबन 88 किलोमीटर दूरी परवसा जम्मो कास्मीर का एक बेहत खुपसूरत जी मखमली खास के मैदान, उचे उचे पेल, प्राकिर्तिक नजारे, घने जंगल, कलकल बहते जरने आरी को देखकर मंत्रमुग्ध हो जाएंगे राज़ौरी जम्मो कास्मीर के पूछ जीले का एक हिस्सा है, जो अपने आकर्सक त्रिश्यों से परियाटकों के आकर्सक का गेंद्र बनता जा रहा है राज़ौरी में इस एतहासिक इमारतें, आलिशान मस्चिरें और अर्जने परियाटक अस्थल है राजारियों को सुन्दर जहर्नों का अड़ा कहा जाता है जहां लाल बावली एक जहर्ना है जिसमें मचलियों की अठखेलियां देखने लाइक है पटनी टोप जमो कस्मीर के उधमपूर जीले में स्थीत पटनी टोप बेहत अकरसक हील रिजोर्टस है पटनी टोप को वास्तों में पाटन दा तलाव की नाम से जाना जाता है जिसका साथिक अर्थ है राजकुमारी का तलाव जहां कि राजकुमारी इसी तलाव में प्रतिदिन स्नान करती थी हरे भरे घुमावदार पहाडियां लुभावनी द्रिश्य, घनी जंगल और सांत वादावरन पटनी टोप की पहचान है हेमिस लेह से दक्षिन पूर्व की ओर 40 किलोमीटर की दूरी परिस्थित हेमिस जमू का स्मीर का बेहत आकरसक पर्यटर नस्थल है जो प्रकृतिक की गोद में प्रकृति से भरपूर जीता जाकता उधारन है यहां का हेमिस मठ और गोमपा मठ हेमिस की मुख्याकरसनों में से एक है यहां के मुख्याकरसक बूद की विशाल परतीमा है जो तांबे से बनी हुई है पुलवामा कस्मीर के धान का कटोरा कहा जाने वाला फुलवामा चमु कस्मीर राज़े के बेहत खुबसूरत जिला है इस जिले में 323 गाव है जो यहां की 5 तस्जिलों के अंतरगत आते हैं अगर आप इन छुडियों में यहन यहां आते हैं तो आपको यहां की इतिहासिक रोड मुगल रोड अवज से जाना चाहिए क्योंकि इस रोड पर आप अरहर बाल जहरना, सिकारगाह जहरना इत्यादी देख सकते हैं तो आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा? आप हमें कमेंट बॉक्स पर सजिस्ट करें और लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना न भूले और नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर प्रेस करें ताकि हमारी नए वीडियो सबसे पहले आप तक पहुचें